So, Hello everyone, Welcome back to my YouTube channel, My name is Vikas. दोस्तों, आज किस फ्रेडियों हम लोग बात करने वाले हैं कि ATS friendly resume आप कैसे बना सकते हो और ATS resume आपने अगर बनाया तो उसका कैसे score आप चेक कर सकते हो मैं live चेक करके आपको बताऊंगा और मेरा resume जो ATS friendly है जो की Accenture company में मेरा ये resume shortlist हो गया है तो मैं live आपको दिखाऊंगा कैसे मैंने resume बनाया था और आप कैसे बना सकते हो बहुत सारे लोग मुझे message करते हैं, mail करते हैं कि सर मैंने बहुत सारी company में apply किया है लेकिन मैं resume किसी भी company में shortlist नहीं हो तो इसे क्या regions है दोस्तों मालो किसी company जैसे मालो by juice या कास किसी भी company ने अगर कोई vacancy निकाल लिए 100% की ठीक है और उसमें मालो की 1000 candidates ने apply किया तो 1000 candidates का resume किसी भी HR के लिए possible नहीं है read करना, पढ़ना possible नहीं है, check करना possible नहीं है तो company आज के time पे ATS tool को use करती है ATS का मतलब होता है applicant tracking system ये क्या करता है कि आपका job requirements जो company demand कर रही है job qualifications है, जो skills है वो आपके resume से match करता है अगर उसको लगता है कि ये चीजे match कर रही है आप इसके लिए eligible है, तो आपका resume वो shortlist करके company को provide कर देता है तो इस तरह से ATS काम करता है ओके, तो आज के इस video में step by step आपको बताना है कैसे आपको resume बनाना है कैसे आपको format, concept format आपको use करना है resume आता है तो सभी चीजे हम लोग discuss करेंगे और ये job placement की series है इसमें मैं आपको पहले बताऊंगा कि कैसे ATS review बना सकते है दूसरे वीडियो में बताऊंगा कि कैसे LinkedIn के के थूँ आप job ढूंद सकते हो तीसरे वीडियो में लोग discuss करेंगे कि नौकरी.com से कैसे job ढूंद सकते हो तो बहुत सारी वीडियो से आने वाली है और साथ में वीडियो का आप like भी कर देना चैनल को subscribe कर देना वीडियो को share भी कर देना कि ऐसी वीडियो में daily basis पे upload करते आता हूं सो बीना देर की वीडियो पर start करते हैं गाई दोस्तों जैसे कि एक वो screen share पे दिखाई दे रहा है मैंने यहां पे एक डॉक फाइल ओपन किए इसमें लिखा हुआ है ATS तो ATS का full firm होता है applicant tracking system तो इस पे step by step मैंने बताया हुआ है कि कैसे इसमें आप resume बना सकते हो so ATS क्या एक software program है जो कि automate है मतलब एक तरह से equipment process के लिए और इसमें लिखा हुआ है कि resume will be scanned by software and ATS resume must be easy to read तो यह जैसा आप resume बना रहे तो easy to read होना चाहिए ठीक है पूरा plain documents होना चाहिए और इसमें आपको fancy formatting नहीं करनी होती है simple font को use करना है आपको यहां पे layout को use करना है labels को use करना है आपको यह photo वेगार upload नहीं करना है चाहिए अगर आप face of experience हो आपको इस तरह की चीज़े को avoid करना है ATS focuses on keywords to determine if applicants matches what the employer is looking for तो keywords भी आपको यहां पे use करना है कैसे आप keywords को include कर सकते हो कैसे integrate कर सकते हो मैं सभी चीज़े आपको बताने वाला हूँ तो इसमें 8 tips मैंने यहां पर provide की है use an ATS resume format तो इसमें क्या करना है कि अगर आप resume बनाते हो तो आपको dog format बनाना है ठीक है ऐसा नहीं कि आप किसी भी resume website जैसे canva हो गया बहुत सारे resume website हो गया resume giants हो गया तो इस पर आपको resume नहीं बनाना है तो ठीक है तो यहां पर आपको design नहीं डिजाइन वगरा नहीं आपको बनाना है फिर यहां पर second जो पॉइंट से लेवल रेजुमे sections क्लियर ली तो आपको यहां पर सबसे पहले आपको यहां पर technical skills आपको एड़ करनी है फिर professional experience आपको फिर projects वगरा आपने किया तो वह एड़ करना है फिर आपको education आपको एड़ करना है तो इस तरह से format में बताऊंगा कि कैसे चीज़े आपको करनी है कहां पर आपको नाम लिखना है कहां पर आपको mail ID लिखना है तो format पूरा बताने वा percent match करता आपका resume definitely आपका select हो जाएगा ठीक है तो तीसरा जो point है यहाँ पे headers columns और tables graphics और photo को अवाइट करना है फूर्थ है कि आपको जो ATS friendly font को यूज करना है तो इसमें कौन को से हैं के लेवरी हैं Cambria है Garamond है और Georgia है तो आपको इस तरह के font को यूज करना है फिर यहाँ पर 5th point है कि apply keyword optimization ठीक है तो यहाँ पर keyword optimization का यूज करना है जो मैं आपको बताऊंगा अब video skip मत करना मैं आपको बताने वाला हूं and 6 जो step है इसमे write resume file type मतलब कि आपको dot dot doc और doc x को आपको यूज करना है आपको PDF format बहुत ATS resume यूज करते हैं मतलब read कर पाते हैं लेकिन बहुत सार format को नहीं read कर पाता तो आपको dot format में ही आपको resume आपको बनाना है ठीक है 7 जो step है जो कि test your resume यहाँ पर लेखा हुआ है ATS resume scanners तो आपको यहाँ पर ATS resume scanners को use करना जिसे job scan होगे है बहुत सारे website में आपको बता दूँगा ठीक है plain text review होना चाहिए be consistent uniform formatting करनी है आपको जिसमें bullet point को अच्छे से use करना है फॉंट को अच्छे से use करना है फिर आपको date वेगर आपको ऐसे देने है month और year दे नहीं है ठीक है आप इसी date format का use कर लोग तो आपका resume काफी अच्छा रहेगा अब हम लोग आते है resume का format कैसे होगा कैसे हम लोग इसको resume को बनाएंगे तो आप दे name and last name okay फिर आपको यहाँ पर mobile number यहाँ पर लिखना है फिर आपको mail ID यहाँ पर लिखनी है फिर आपको यहाँ पर LinkedIn का प्रोफाइल अटेच कर देना है यहाँ पर address वगरा नहीं लिखना है ठीक है फिर professional summary आपको लिखनी है यह professional summary कैसे लिख सकते हैं उसके बारे में भी हम लों discuss करने वाले हैं ठीक है फिर यहाँ पर technical skills के बारे बात करें technical skills भी आपको यहाँ पर लिखनी है और आपको वो technical skills लिखी है जो की resume जो की आपका job discuss के according रहना चाहिए ठीक है professional experience लिखना है आपको कि यह company आपने काम कीया है अगर आप फ्रेशर हो तो आप जो project पे अपने गाम किया है जो recent project से उसको पहले लिखो गे जो बात के प्रोजेक्स को बात में लिखो शी ताह सिया आगा experience हो आप तो recent company जिसमें आपने काम किया हो उस उसको पहले लिखहोगे जो उसको उससे पहले भी काम किया है तो उसको बाद पर लिखहोगे मतलब Serial Wise लिखहोगे आपको यहां पर ठीक है ति की Competences लिखने आपको यहां पर और फिर आपको achievements यहां पर आड करनाघना अवार्ड greedy जितना ज्यादा लिखो इतना ज्यादा आपका एकुरेट होगा और 1000 के अंदर वर्ट से आप लिखना है ठीक है 100 वर्ट से ज्यादा आपका रिजुमे नहीं होना चाहिए ठीक है फिर एजुकेशन आपको एड करना है फिर यहां पर आपको लाइक प्रोजेक्ट वगरा जो अपने किया है उससे आप पहले अटाच कर सकते हो बस आपको यहीं तक करना है और ज्यादा चीज़ा आपको एड नहीं कर दी है जितना एटीएस के लिए चाहिए उतना ही आपको करना है तो यह मैं फॉर्मेट आपको सेंड कर दूँगा मतलब कि आपको डिस्क्रिप्सन इसको आप कर सकते हों प्रॉबलम नहीं है कि दिट कर दे में डायेट्ली आप एडिट कर सकते हो नाम वेगर aíडेट कर सकते हो सारी चीज़ हो चाहिगी ठीकर हं फिर हम लोग बात करते किसी भी कमपनो MER embry पाawnह सकते हो हो सबसे पहले यहों मोनेट बहुत सारी लोग यहां प apply करना हूँ test automation engineer के लिए ठीक है तो basically मुझे क्या करना है about the job से लेके मुझे नीचे तक आना है जो भी job description इसका है ठीक है उसको मुझे बस copy कर लेना है okay यहाँ पर नीचे मैं आ गए यहाँ पर बस यहाँ तक मैं कॉपी कर लिया फिर मुझे चैट GPT का यूज करना है मुझे चैट GPT का यूज कर यहाँ पर लिखना है create please create a ATS friendly resume best on attached resume and job description provided below okay तो दोस्तों यहाँ पर मैं जाओंगा और resume अपना attach कर दूँँगा downloads you may upload okay and then मैं जो copy किया था मैंने job description उसको मैं copy कर दूँँगा यहाँ पर कि जोड़ी सब्सक्राइब कॉपी हो गई okay फिर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूं इंटर मार देता हूं फिर यह क्या करेगा resume बना के मुझे दे देगा कि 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 यह resume इसने बना रहा है है सारे चीज़ा यह लिख देगा यह ठीक है और फिर उसके बाद क्या करना है मुझे free ATS परसेंटेज चेकर यहाँ पर क्लिक करना है ATS score जो भी लिख सकते हो आप फिर यहाँ पर जोब स्कैन की website आप यूज कर सकते हो इन्हां सीवी जोब स्कैन लाइब करियर पैंट माइट बहुत सारे यहाँ free ATS टूल है तो सबसे अच्छा मुझे यह रखता है जोब स्कैन यहाँ पर यहाँ पर कर सकते हो फिर नेक्स्ट वीक आपको फिर से फाइव स्कैन आप यहा और फिर आपको क्या करना है यहां पर basically आपको यहां पर get my free a score now पर click करना है फिर आपको यहाँ पर open होगा फिर आपको job description वेगार आपको upload करना है ठीक है यहाँ यहाँ पर मैं new scan पर जाता हूँ और यहाँ पर basically फिर से इसको मैं cancel करता हूँ clear कर देता हूँ यहाँ पर मैं okay and then मैं अपना यहाँ पर resume upload कर देता हूँ ठीक है जो resume मैंने chat GPT के through बनाया था और यहाँ पर मैं अपना job description वेगारा upload कर देता हूँ ठीक है अब यह scan करके बताए कि मेरा कितना percent resume ATS से match कर रहा ATS score कितना मेरा आएगा यह बता देगा मुझे okay दोस्तों आप देशक्तों यहाँ पर 88% में resume match कर गया है और minimum आपका 80% भी आपका resume score आपका रहे ATS score रहे तो आपका definitely उस company में resume short list हो जाएगा okay और इसमें जो गरवड़ी है आप इसमें देखके और भी सुधार सकते हो आप okay और फिर हम लोग चीजे बात करते हैं कि कुछ-कुछ चीजे मालो की जैसे कि आप grammatical mistake यहाँ पर नहीं हो आ चाहिए तो grammatical mistake के लिए आप यह लिख सकते हो fix all the grammatical typos and spelling errors from the attached resume में तो आपको यह grammatical जो भी आपने mistake किये तो उसको सही कर देगा और फिर आप यह अगर आपका resume मालो की 70% तक जा रहा है ठीक है तो आप यहाँ पर chat GPT को बोल सकते हो कि यहाँ पर please recommend additional relevant keywords from the provider job description and integrate them into the attached resume तो आपको यह थोर सा और भी आपको integrate करेगा keywords जितना keywords आप यूज करोगे उतना ज्यादा आपका resume का score है वो high हो जाएगा ओके दोस्तों इस तरह से आप अपना resume ATS friendly बना सकते हो आसा करता हम वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो का आप like कर देना चैनल को subscribe कर देना thank you so much guys for watching वीडियो